हालो फ्रेंड्स और एक नाव बिड़े में आप लोग का स्वागत है कल 17 जुलाई को खतम हो गया एफाइज हकी ओमेंस वालकप 2022 और ये जब मैंच खतम हुआ तब मेडाल सरिमनी आयोजन किया गया था जिसमें तब थ्री ओमेंस हकी टीम को गोल्डेन, सिल्वर और ब्रोंज मडाल में नवाजा गया है इसके साथ मेडाल सरिमनी में इंडिविज्वाल आवार्ड्स की भी घोशना की गई इसमें कौन सी प्लेयार सबसे ज़्यादा गोल दागा, कौन सी प्लेयार सबसे अच्छा प्लेयार है, कौन सी प्लेयार सबसे जुनियर प्लेयार है और उनके प्रदर्शन की मुताविक उनको आवार्ड दिया गया है तो यह जो आवार्ड सेरिमनी हुआ कौन सा टीम को मेडाल मिला और कौन-कौन सा प्लेयर को आवार्ड दिया गया है उसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बता रहूं तो आप लोग हक्की प्रेमी है हक्की के बारे में जो भी सुचना आता है उस पर आपकी नजर है तो एक जुलाई से जो शुरू हुआ था एफाइज हाकी ओमेंस वाल कप 2022 कल यानिके 17 जुलाई को खतम हो चुका है जिसमें फाइनाल म्याज में नेदर्लांड ने आर्जिंट रहा आर्जेंटिना इसलिए आर्जेंटिना को सिल्वर मेडाल मिला तीसरे स्तान पर रहा अस्ट्रेलिया जो की जर्मानी को हराकर थार्ड प्लेस पर रहा इसलिए अस्ट्रेलिया को ब्रोंज मेडल बला इसके बार इंडिविज्वाल आवार्ज दिया गया ये जो जितना गोलकीपर की आवार्ड बेलेन सुशी को दिया गया जो कि आरजेंटिना की प्लेयर रहे और हीरो मोटकॉप गोल्सकोरर यानि कि यह इवेंट में सबसे ज्यादा जो गोल दिये हैं वह है अगस्टिना गोर्जिलेनी जिन्नों ने यह इवेंट में आठ गोल दागे जो कि आर हीरो मोटकॉप टप गोल्सकोरर की रूप में आवार्ड दिया गया उसके बाद आ गई ओडिसा बेस्ट प्लेयर आवार्ड यह जो आवार्ड मेजो ग्रानाटव को दिया गया जो कि आरजेंटिना के प्लेयर है इस इवेंट में सबसे बेस्ट जुनियर प्लेयर है चारलो तो एंगलबर्ट ये है बेलजियम की प्लेयार उनको भी बेस जुनियर प्लेयार के आवार्ड दिया गया है तो ये जो मेडाल सरीमनी हुआ और कुछ लोगों को भी मेडाल दिया गया है उसके उपर भी थोड़ा नजर डाल लेते हैं तो ये थी मेडाल शरीमनी की जो मेडाल दे आ गया है उसके बारे में सुचना मुझे लगा कि आप लोग हाकी प्रेमी है आपके साथ भी ये श्यार करना जरूरी है इसलीए ये वीडियो बना दिया- मुझे लग रहा है हमारा वीडियो आपको अच्छी लग नहीं होगा- वी झाल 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 झाल